नमस्कार महीव रभी किशन आप मुझे देख रहे हैं मुझफर पुर लाइव नाओ पर देखते रहे हैं सारी खबरों के लिए मुझफर पुर लाइव आपके दिल में आपके आँखों में महाकाल के पावन महीने सावन में सबसे बड़ा कवरेज महीना बाबा का देखिए सिर्फ मुझफर पुर लाइव नाओ पर इस कारिक्रम के प्रायोजक हैं यूबा राजद कावरिया सेवाशिविर आर्या रिसौत रामद्यालू मुझफर पुर वजफर पुर नगर निगम में पुराने शसक्त स्थाई समीती को भंग करके नए स्थाई समीती का गठन किया गया है जिसमें साथ पार्षदों ने स्थाई समीती पद के लिए शपत ली है इन साथ पार्षदों में तीन महिला पार्षद और चार पुरुष पार्षद शामिल है पटना से आए नगर विकास मंतराले के अपर सचिब जेपी मंडल ने सभी साथ पार्षदों को शपत दिलाई शपत गरहन समारो नगर निगम कार्याले में आयोजित किया गया जिसमें पटना से आए अपर सचिब जेपी मंडल नगर आयुक्त मनेशलाल मीना मेर सुरेश कुमार उप मेर मान मरदन शुकला अपर नगर आयुक्त और अन्य पार्षद सहित नगर निगम के करमचारी मौजूद थे आज का ये कार्यश करम सपत लहन कार्यश करम था मैं दोबारा महापौर के कुर्सी पर काविज हुआ और ये मैंने अपनी अस्थाई सम्थी बनाई इसको मेर मेर का कैबिनेट करा जाने उसमें साथ सुदस है और साथ सुदस का जो है सुद्धास से इनगर निगम कास बंद और कल से हम लोग सहर के पिकास और जो भी काम है उसमें हम लग जाएंगे तुकि अस्थाई सम्थी के बैठक होनी जूरी है बूट की बैठक होनी जूरी है हर एक पंदरा दिन पर एक अस्थाई के बैठक होगी महिना आम एक बूट की बैठक होगी ये अस्वस्तर है सहर के लिए नया पर नई आस्थाई समित्य बनी है नगर निगम के लिए अब ये नए लोग चुनाए है ये और अभी हमारे नगर आयोग की नए आए है तो एक टीम वर्क के रूप में एक कुछ काम जो है सहर के समस्याओं के जनता के जो समस्या है जो काफी लंबिच चल रह मैं कमीटी में नहीं थी तो भी मैं इस सहर के विकास के बारे में हमें से सुस्ती रहती थी और ततपर रहती थी है कैसे सहर का हमारा विकास होगा जैसे हमारा मुजबर को अच्छा हो सुंदर हो स्वक्ष हो और अब तो मैं इस कमीटी में हूब तो मेरी ततपर ततो और भी गई है और मेरा प्रयास से दोगना होगा और और आगे देखे मेरे तो कोशिश ही कोशिश में करूं पर ढमश्कार महुर्पी कि आर्या रिसोर्ट रामद्यालू मुजफरपूर। आर्या रामद्यालू